आज हम बात करने वाले हैं भारत के विश्व गुरु होने की। हम सभी ने भारत देश का इतिहास पढ़ा है और भारत माता की महिमा की गाथाएँ भी सुनी हैं। इतिहास के पन्नों में भारत को विश्व गुरु यानी कि विश्व को पढ़ाने वाला अथवा पूरी दुनिया का शिक्षक कहा जाता था, क्योंकि भारत देश की प्राचीन अर्थव्यवस्था, राजनीति और यहाँ के लोगों का ज्ञान इतना समृद्ध था कि पूरब से लेकर पश्चिम तक सभी देश भारत के कायल थे। आइए जानें किन कारणों से भारत को विश्व गुरु माना जाता था। योग। योग की शुरुआत भारत में ही प्राचीन ऋषि मुनियों द्वारा की गई थी। आज के दौर में विभिन्न मानसिक और शारीरिक समस्याओं से निजात पाने के लिए मेडिटेशन एक ऐसा रास्ता है जिसे कोई भी अपना सकता है। आज पूरी दुनिया जानती है कि योग करने से कितने फायदे हैं और इसलिए 21 जून को विश्व योग दिवस मनाया जाता है। शल्य चिकित्सा या सर्जरी। शल्य चिकित्सा का जन्म भी भारत में हुआ। इस विज्ञान के अंतर्गत शरीर के अंगों की चीड़फाड़ की जाती है और उन्हें ठीक किया जाता है। शरीर को ठीक करने वाली इस विधि की शुरुआत सबसे पहले महर्षि सुश्रुत द्वारा की गई थी। बाद में इसे पश्चिमी देशों द्वारा अपनाया गया। शून्य या ज़ीरो, गणित के सबसे महत्वपूर्ण अंक शून्य का आविष्कार भी भारत में किया गया था। सबसे पहले महर्षि आर्यभट्ट ने ही इस दुनिया को शून्य के उपयोग के बारे में समझाया था। इसके अलावा वेदों से हमें दस खरब तक की संख्याओं के बारे में पता चलता है। सम्राट अशोक के शिलालेखों से पता चलता है कि हमें संख्याओं का ज्ञान बहुत पहले से था। ज्योतिष शास्त्र। भारत ने ज्योतिष शास्त्र के रूप में दुनिया को एक अनोखी भेंट दी। यह ज्योतिषों की गणनाओं से पता चलता है कि पृथ्वी गोल है और इसके घूमने से ही दिन रात होते हैं। आर्यभट्ट तो सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण होने के कारण भी जानते थे। संस्कृत। संस्कृत भाषा को इस विश्व की सबसे प्राचीन भाषा माना जाता है। इस दुनिया में बोली जाने वाली कई भाषाएँ संस्कृत से प्रभावित होती हैं अथवा उन भाषाओं में संस्कृत के शब्द देखने को मिलते हैं। हमने अपने इतिहास के ज़रिए जाना कि इन उपलब्धियों के कारण ही भारत को विश्व गुरु माना जाता था। लेकिन अब हम बताने जा रहे हैं वह बात जो वर्तमान को देखते हुए बहुत महत्वपूर्ण है और वह है भारत की उपलब्धियाँ, जिनसे वह फिर से विश्व गुरु बनने लायक है। मंगलयान। 2014 में पहले ही प्रयास में मंगलयान का मंगल ग्रह की कक्षा में पहुँच जाना बहुत बड़ी उपलब्धि है, जबकि दूसरे देशों को कई बार प्रयास करने पर ही सफलता मिली, जिससे पता चलता है कि भारतीयों का प्रौद्योगिकी ज्ञान पश्चिम से भी आगे है।
G S L V mark two. इस प्रोजेक्ट के सफल हो जाने से अब भारत सैटेलाइट लॉन्च करने के लिए दूसरे देशों पर निर्भर नहीं होगा। एकता और विभिन्न धर्मों का उद्गम स्थल। भारत में विभिन्न धर्म और संस्कृति के लोग होने के बावजूद भी सभी एक हैं, जो भारत को अतुल्य बनाती है। इंडियन आर्मी, भारतीय सेना विश्व की चार बड़ी सेनाओं में से एक है। अर्थव्यवस्था, भारत की अर्थव्यवस्था एशिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। इन सब तथ्यों के अलावा हम जानते हैं कि भारतीय नागरिक विश्व के विभिन्न देशों में अपने ज्ञान विज्ञान की मदद से उन्हें सहायता दे रहे हैं और सबसे ज़्यादा भारतीय तो नासा में हैं।
अतः निष्कर्ष निकालते हुए और इन सब बातों को देखते हुए कहा जा सकता है कि भारत एक बार फिर विश्व गुरु बनने के लिए तैयार है।